नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो ये हमने बहुत स्पेशल और बहुत अच्छी रेसिपी लेके आए हैं। बाजरे के रोटी से हमने लड्डू बनाया है और इसको कई लोग churma बोलते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगता है और ये सर्दियों में ही बना के खाया जाता है, क्योंकि बाजरे का आटा आप लोग सर्दी में ही खाते हैं सब लोग। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। तो ये हमने एक कटोरी बाजरे का आटा लिया है और इसमें हम एक चम्मच घी डाल देंगे। आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं और देसी घी भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। तो ये पिघला हुआ घी था, पहले से हमने रखा था, तो ये घी हमने डाल दिया है एक चम्मच। और इसको आटे में डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम पानी डाल के आटे को गूंद लेंगे। तो बाजरे का आटा आप लोग को पता ही होगा कि जैसे भसभसा सा बोलते हैं ना, भरभरा, गूंदने के बाद भी वो जल्दी मतलब इकट्ठा नहीं होता, इसकी रोटी भी अच्छी से बेली नहीं जाती, तो उसी तरह से होता है। देखिए ये गुना भी जाता है, बहुत जल्दी गुनाता है। बस इसको पानी डाल के मिक्स करते हैं, ये इकट्ठा हो जाता है। तो इसी तरह से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको गूंद लेंगे और जैसे रोटी का आटा गूंदते हैं ना, उसी की तरह गूंदना है, बिल्कुल अलग बिल्कुल नहीं करना है। तो लीजिए आटा हमने गूंद लिया है और हम इसकी दो रोटियां बनाएंगे। रोटी मोटी-मोटी बनानी है, जैसे हथरोटियाँ बोलते हैं, लिट्टी बोलते हैं कई लोग, धोती बोल, वो सॉरी, हथ, हाथ से बनाई हुई रोटी जो बोलते हैं ना, हथरोटियाँ, वो रोटी बनाएंगे। तो इसको बेलन से नहीं बेलेंगे, हाथ से ही फैलाएंगे। आप चाहें तो बेलन से भी बना सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से हम इसको बड़ा कर लेंगे। जो दादी नानी होती है ना, वो हाथों से ही बड़ी गोल गोल रोटी बना लेते हैं, तो उस तरह से हम लोग से तो बन नहीं पाएगा, इसलिए हम इस तरह से बनाते हैं। तो लीजिए इसी तरह से बना लेंगे। और रो-, ये रोटी ना जल्दी पक जाए, इसलिए इसमें उंगलियों से छेदा कर लेंगे, मतलब खड्डा खड्डा सा बना देंगे। पहले रोटी को पूरी फैला लेंगे, कितना साइज रखना है उसी हिसाब से। चलिए इसी तरह से हम सारी रोटी पे ऐसे खड्डा कर देंगे, जिससे रोटी जल्दी से पक जाएगी। क्योंकि हम गैस पे नहीं सेकेंगे इसको, पैन में या तवे पे जिस पे आप सेकें उसी पे सेकना है इसको, अच्छे से सेकना है, धीमी धीमी आंच पे खूब अच्छे से पकेगी। तो लीजिए इस तरह से रोटी बनके तैयार होगी। अब इसको हम पकाएंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। और ये दूसरा रोटी जो बचा है ना आटा, उसको भी इसी तरह से बना लेंगे। तो लीजिए इधर हम पैन में इसको पकाएंगे।
तो पैन में पट, पलटने में थोड़ा दिक्कत होता है। इसको तवा पे भी पका सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। आप जिस पे चाहें उस पर पका सकते हैं। तो लीजिए, अब इसको चिमटे से ऐसे एक तरफ से उठा के और इसको पलट देंगे। तो लीजिए देखिए, एक तरफ से रोटी पक गई है और इसको हम पलट देते हैं और गैस का फ्लेम कम रखेंगे और रोटी को अच्छे से पकाएंगे। तो लीजिए, रोटी को हमने धीमी धीमी आंच पे बहुत अच्छे से पकाया है और रोटी पक के तैयार हो गई। तो बस गर्मा गर्म रोटी, देख रहे हैं ना कितना भाप निकल रहा है। तो हमने दो रोटी पकाई थी इस तरह से और इन रोटियों को हमें एकदम बारीक करना है। तो आप लोग चाहें ना तो इसको कद्दूकस कर लीजिए, कद्दूकस करने वाले से इस तरह से, जो मोटे वाला भाग होता है ना उसी से इस तरह से। लेकिन ये जो बाजरे की रोटी है ना वो हाथ से भी तोड़ते हैं तो टूट जाता है। आप लोग को जिससे आसानी पड़े उससे कर लीजिएगा। तो हम इससे भी करके दिखा रहे हैं आप लोग को। लीजिए देखिए इस तरह से, और बहुत गरम गरम है ये, हाथ में पकड़ा नहीं जा रहा है, भाप निकल रहा है। तो लीजिए आप लोग इस इस तरह भी कर सकते हैं और इसको एक तरीका और बता रहे हैं हम आप लोग को। देखिए अब इसको साइड में रख दीजिए। आप लोग चाहें ना तो इससे भी आसान तरीका, इसको हाथों से ऐसे छोटे छोटे टुकड़े करके और हथेली में लेके इसको अच्छे से मसल लीजिएगा। इस तरह से भी हो जाता है, क्योंकि बाजरे का आटा पता ही है आप लोग को, रोटी बहुत भरभरा बनता है। तो लीजिए हमने सारी रोटियों को मल लिया था हाथों से और हमने एक डला गुड़ लिया है। आप अपने हिसाब से मीठा रखिएगा, कम ज़्यादा मतलब हल्का तेज़ लोग खाते हैं ना उस हिसाब से रखिएगा। तो इसके लड्डू बनाएंगे तो मीठा आप लोग थोड़ा अगर कम खाते हो तो थोड़ा सा ज़्यादा ही रखिएगा, थोड़ा सा। और जो मीठा खाता है वो तो रखेगा ही अपने हिसाब से। तो इसमें हमने दो चम्मच घी डाला है और ये चम्मच में आप लोग कहेंगे कितना लगा हुआ है, तो ये डब्बे के अंदर था घी वाले, इसलिए इतना लगा हुआ था। अभी इसको हम बाहर निकाल देंगे साफ़ करके। अगर घी कम लगे तो और डाल लीजिएगा आप लोग दोबारा से। तो पहले हम इसको मिक्स करके देख लेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो फिर दोबारा इसको डाल देंगे घी को। तो लीजिए हाथों से अच्छे से मसलना है इसको, और ना तो ये चम्मच ना स्पैचुला वगैरह से नहीं मिक्स हो पाएगा, तो इसीलिए आप लोग हाथों से ही मिक्स करिएगा इसको, हाथों से अच्छा पड़ता है। तो लीजिए देखिए ये अच्छे से एकदम मिक्स हो गया।
और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो सर्दियों के सीज़न में अगर आप लोग ये नहीं बनाए तो फिर क्या आप बहुत पछताएँगे, इसलिए इस तरह से आप लोग ज़रूर बना के खाइए। इसको बहुत गांव में लोग churma बोलते हैं, बाजरे की रोटी का churma, और इसको बहुत लोग लड्डू बोलते हैं। और हमने एक से डेढ़ चम्मच के करीब तिल लिया था, तिल को हमने भून लिया था। बस इसके गोल गोल लड्डू बनाएंगे और इसको तिल में कोट करेंगे। अगर आप लोग तिल खाते हैं तो कोट कर लीजिएगा, नहीं इसी, इसी तरह से रहने दीजिएगा। लेकिन तिल तो बहुत फ़ायदेमंद है, तो तिल को ज़रूर अपने खाने में शामिल किया करिए। अगर नहीं पसंद है फिर भी, दवाई किसको पसंद होती है, लेकिन फिर भी खाना पड़ता है ना, तो इसलिए खाया करिए। लीजिए देखिए, इसी तरह से एक और बना लेते हैं हम, एक और बना के दिखाते हैं आपको, और बाकी हम सारा बना लेंगे एक साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर भी करिएगा। और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि जब भी हम नई वीडियो लेके आएंगे तो आप लोग तक पहुंचेगी। देखिए इसी तरह से हमने सारे लड्डू बना लिए और बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार लगता है ये बाजरे की रोटी की लड्डू। तो आप लोग अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। तो आप लोग भी, भी अपने बच्चों को बना के खिलाइए। पहले ज़माने के लोग इसको खाते थे और इस ज़माने के बच्चे नहीं जानते हैं, तो उनको इस मतलब पहले ज़माने की जो रेसिपियाँ हैं ना उनको बना के खिलाइए, उनको भी बहुत पसंद आएगा। आजकल के बच्चे जो जिस जनरेशन में हैं वो ये सब चीज़ें नहीं खाना पसंद करते हैं, तो इस तरह से बना के खिलाएंगे ना तो सबको पसंद आए। और बना के ज़रूर खिलाइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।